Hello everyone, Manisha Prajapat की तरफ से, Digital Tyari की तरफ से आप सभी लोगों को बहुत बहुत नमस्कार और अभिवादन। जैसा कि आप लोगों को पता है, Digital Tyari आप लोगों के लिए लेके आया है SSC CGL टीयर 1 का क्रैश कोर्स, जिसमें मैं आप लोगों को गाइड कर रही हूँ india economy के लिए। दो चैप्टर हम लोगों ने कवर कर लिए हैं, that is basics of economy और टाइप्स ऑफ इकोनॉमी। और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है, जो आपके SSC ने पूछे हैं। आज की क्लास का हमारा मोटिव ये रहेगा, पहली बात तो हमें पता चलेगा कि किस तरह के सवाल आपका SSC पूछता है, और दूसरी बात आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि आपके कितने क्वेश्चंस राइट हुए, ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को कितना समझ आ रहा है। तो बिना टाइम वेस्ट किए क्लास शुरू करते हैं। Okay, question number 1, which of the following best define the economy of India? तो मैंने आप लोगों को बताया था कि इंडिया में मिक्स्ड इकोनॉमी है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है। बहुत ही इजी सवाल था, बता चुकी हूं मैं आपको क्लास में। नेक्स्ट है आपका, which of the following economic activities employs the maximum number of people in India? यानी आपसे पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी आर्थिक गतिविधि है जो भारत में सबसे ज्यादा लोगों को रोजगार दे रही है। जब हमारी क्लास चल रही थी तो मैंने आपको बताया था कि इकोनॉमी में कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा आपका टर्शियरी सेक्टर यानी कि तृतीयक क्षेत्र का है। लेकिन अगर आप लोगों से पूछा जाता है कि सबसे ज्यादा रोजगार कौन सा क्षेत्र देता है, तो आपका जवाब होना चाहिए एग्रीकल्चर, ठीक। और एग्रीकल्चर आपका कौन सा सेक्टर में आता है? प्राइमरी यानी कि प्राथमिक क्षेत्र में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following does come under the under the quadrilateral sector? Quadrilateral का मतलब होता है चतुर्भुज, या फिर आप लोग कह सकते हैं चतुर्थक, ये ज्यादा बेटर है, चतुर्थक। मैम आपने तो बताया था कि सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी तीन ही है, अर्थव्यवस्था में तीन ही क्षेत्र है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, ये चौथा कहां से आ गया? तो अगर आप लोगों से ये सवाल पूछा जाता है कि सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी कितने हैं, यानी कि अर्थव्यवस्था के क्षेत्र कितने हैं, तो आपको तीन ही बताने हैं, तीन बताएंगे तभी आपका राइट होगा, ठीक है। लेकिन एक एडिशनल इंफॉर्मेशन मैं आपको दे, दे देती हूँ, दो अभी नए जुड़े हैं, एक तो आपका चतुर्थक और एक है आपका पंचम। इसमें पूछा है कि चतुर्थक में किसको रखा गया है, तो आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि सूचना प्रौद्योगिकी को रखा गया है चतुर्थक में, और आपकी आरएएस और आईएएस की सर्विसेज जो हैं इनको रखा गया है पंचम में। याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, who among the following is known as the originator of macro economics? बताइए कि एक अलग अनुशासन के रूप में माइक्रो इकोनॉमिक्स के प्रवर्तक के रूप में किन्हें जाना जाता है? The very very important question. आपका जवाब है option number D, that is J M Keynes, ठीक। और आपके जो जे एम कीन्स हैं अर्थशास्त्री जेएम कीन्स ये इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। कहां से बिलोंग करते हैं? इंग्लैंड से, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is not a primary activity. प्राथमिक एक्टिविटी कौन सी नहीं है, बताइए। एग्रीकल्चर आपका कृषि प्राथमिक क्षेत्र में आता है, बिल्कुल आता है। माइनिंग यानी कि खनिज आपका किस में आता है? प्राथमिक में यानी प्राइमरी में आता है। फिशिंग यानी कि मछली पालन किस में आता है आपका? मछली पालन प्राथमिक में आता है। तो आप लोगों से पूछा है कि प्राथमिक गतिविधि कौन सी नहीं है, ये तीनों प्राथमिक हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग यानी कि उत्पादन, ऑप्शन नंबर बी, उत्पादन किस में आता है आपका? प्राइमरी में नहीं आता, सेकेंडरी में आता है, द्वितीय क्षेत्र में आता है। ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, how many sectors are there in the Indian economy on the basis of economic activity. अभी अभी मैंने आपको बताया था कि आर्थिक गतिविधि के आधार पर भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने क्षेत्र हैं। यहां पर आपका जवाब होना चाहिए थ्री। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, private ownership of means of production is a feature of dash economy. यानी कि उत्पादन के साधनों का निजी स्वामित्व आपकी कौन सी अर्थव्यवस्था की विशेषता है? मैंने आपको बताया था कि जहां पर समाजवाद होता है जिन देशों में, वहां पर किसी के भी पास में उनकी प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं होती है, निजी संपत्ति नहीं होती है। और बहुत ही डिटेल में टाइप्स ऑफ इकोनॉमी वाला चैप्टर हमने डिस्कस किया था, तो जिन लोगों ने भी वो वीडियो देखा है बहुत ही आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। आप लोगों को पता है जहां पर कैपिटलिस्ट इकोनॉमी यानी कि जहां पर पूंजीवादी अर्थव्यवस्था पाई जाती है वहीं पर उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए पूंजीवाद या फिर capitalist will be your right answer. ठीक, चलिए next question, which of the following activity can be classified as a part of secondary sector of the economy? आपको बताना है कि किस गतिविधि को अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र के एक प्रतिशत के रूप में वर्गीकृत किया गया है। कुल मिला के आप लोगों से पूछा गया है कि सेकेंडरी सेक्टर में क्या आता है, द्वितीय क्षेत्र में क्या आता है, ये पूछा गया है। देखते हैं एक एक को। लीगल कंसल्टेंसी यानी कि कानूनी परामर्श। कानूनी परामर्श आपका किसमें आता है? टर्शियरी में यानी कि तृतीयक में। ठीक है, ये तो नहीं होगा। ठीक, फिर बात करें टी प्लांटेशन यानी कि चाय अगर उगा रहे हैं तो वो किसमें आएगा आपका? कृषि से रिलेटेड हो गया ना, प्राथमिक में आएगा, ये भी नहीं होगा। बैंकिंग एक सर्विस है, सर्विसेज किसमें आती है आपकी? तृतीयक में। आप लोगों से पूछा गया कि द्वितीय क्षेत्र में क्या आता है, तो द्वितीय क्षेत्र में आता है आपका farm equipment and manufacturing, farm उपकरण निर्माण। जहां पर भी बात आ जाए मैन्युफैक्चरिंग की, जहां पर भी बात आ जाए निर्माण की, वो आपका हमेशा द्वितीय क्षेत्र हो। और बहुत ही डिटेल में जब मैंने क्लास ली थी तो आप लोगों को समझाया था, तो कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में नहीं होनी चाहिए। Option number C, farm equipment manufacturing will be your right answer. ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। J M Keynes best known for his economic theories was from which country? अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि अर्थशास्त्र के अपने सिद्धांतों के लिए जाने जाने वाले कीन्स कौन से देश से बिलोंग करते हैं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड। अभी अभी डिस्कस किया था हमने। चलिए next, who is the father of economics? हमारी पहली क्लास का पहला क्वेश्चन, बच्चे बच्चे को पता है, Adam Smith. Option number A will be your right answer. Next, price theory also known as, ये भी क्लास में हम डिस्कस कर चुके हैं कि मूल्य सिद्धांत के रूप में किसको जाना जाता है आपके माइक्रो इकोनॉमिक्स को, यानी कि option number D will be your right answer. ठीक है, चलिए next question, which one of the following is an example for a non economic good? बोला गया है कि कौन सी ऐसी निम्नलिखित में से कौन सा गैर अर्थशास्त्रीय वस्तुओं का उदाहरण है। जहां पर भी बात आ जाए इकोनॉमिक की, इकोनॉमिक से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड, मतलब पैसे से रिलेटेड होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था आपकी पूरी इकोनॉमी मतलब पैसे से रिलेटेड। तो पहले बोला गया है डॉक्टर सर्विसेज, तो क्या आप डॉक्टर को दिखाने जाएंगे, बीमार होंगे तब, ठीक है, डॉक्टर से अगर आप कंसल्ट करेंगे तो क्या वो फ्री में इलाज करेगा? नहीं करेगा, यानी कि यहाँ पे तो पैसों की बात हो रही है, तो इकोनॉमिक एक्टिविटी है। अगर टीचर से आप पढ़ रहे हैं तो क्या वो आपको फ्री में पढ़ाएगा? बिल्कुल भी नहीं पढ़ाएगा, तो आपसे फीस वसूलेगा, ठीक, तो ये भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है। बैंक की सर्विसेज आप लोग लेते हैं, आप लोगों को कुछ ना कुछ चार्ज करना पड़ता है, ठीक, वो भी फ्री नहीं है। लेकिन आपका ऑप्शन है मदर सर्विस, आपकी मम्मी आपके लिए खाना बना रही है, आपके लिए चाय बनाती है, कॉफी बनाती है, जूस बनाती है, क्या आप लोगों से कुछ चार्ज करती है इन टर्म ऑफ मनी? कुछ भी चार्ज नहीं कर रही। तो बहुत ही कॉमन सेंस का सवाल है कि ऐसी कौन सी गतिविधि है जो नॉन इकोनॉमिक है, गैर अर्थशास्त्रीय है, तो हो जाएगा आपका राइट आंसर मदर सर्विस, यानी कि माता की सेवा। Option number C will be your right answer. Next, Bible of socialism is called, समाजवाद का बाइबल किसे कहा जाता है बताइए। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। दास कैपिटल जो है आपका उसको बोला जाता है बाइबल ऑफ सोशलिज्म। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, production sector is controlled by government, यानी कि उत्पादन के क्षेत्र को अगर सरकार द्वारा नियंत्रित किया जाता है तो वहां पर कौन सी इकोनॉमी है? तो मैंने बताया था जहां पर भी देश के संसाधनों पर सरकार का नियंत्रण है और इकोनॉमी कंट्रोल, कंट्रोल है गवर्नमेंट के द्वारा, तो वहां पर आपका क्या है, सोशलिज्म है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए समाजवाद will be your right answer. ठीक, चलिए, the term micro economic and macro economics is coined by, याद रखना है आपका आंसर होगा जीएम की। ठीक, माइक्रो इकोनॉमिक्स और मैक्रो इकोनॉमिक्स शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया है? तो आपका आंसर होना चाहिए जेएम कीन्स। और जेएम कीन्स कहाँ के थे? इंग्लैंड के। ठीक, चलिए ओके, तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो SSC ने आप लोगों से पिछले सालों में पूछे हैं, पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों से उठाए हुए सवाल थे ये। तो यहाँ से आप लोगों को पता चला होगा कि आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है और आप लोगों को कितना समझ में आ रहा है। तो इतने इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए बने रहिए Digital Tyari के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.